देखिए, UK और यूएस का खास जो रिश्ता है वो तो कायम करने की कोशिश की ही जाएगी, लेकिन बाइडेन के आने पर Boris Johnson जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं उनकी मुसीबतें बढ़ जरूर जाएंगी, क्योंकि बाइडेन एंटी ब्रेक्सिट रहे हैं। ब्रेक्सिट एक ऐसा ऐतिहासिक ट्विस्ट है UK की जिंदगी में जो उसे बिल्कुल ही एक छोटा देश वापस बना देगा। एम्पायर अब एक छोटा सा देश होगा जो ट्रेड डील के लिए हर देश के पास जाने वाला है और जा रहा है। तो ट्रंप प्रो ब्रेक्सिट थे और वो बोरिस को पसंद भी करते थे, सबसे बड़ी बात, लेकिन उनके रहते रहते भी, ट्रंप के रहते रहते भी UK यूएस में कोई डील नहीं हो पाई। फिर भी ये कहा जाता था कि हाँ, कम से कम वो डील करने के इच्छुक रहेंगे UK से पहले। बाइडेन अगर आते हैं तो सबसे पहले वो रुख करेंगे बर्लिन की तरफ। दूसरा बहुत बड़ा मुद्दा आता है कि अगर हार्ड ब्रेक्सिट होता है, जो कि इस वक्त आसार हैं UK में, तो फिर बाइडेन जो कि आयरिश डिसेंट के हैं और उनके जो प्रेडिसेसर थे बिल क्लिंटन, उन्होंने गुड फ्राइडे अग्रीमेंट में आयरिश जो प्रॉब्लम थी आरए की, उस, उसको शांत करने में अपना खास रोल निभाया था और ये बाइडेन भी चाहेंगे कि वो करे। और वो पहले भी कह चुके हैं कि आयरिश अगर नॉर्दर्न आयरलैंड का जो मसला है ब्रेक्सिट में, वो किस तरफ रुख करता है उस पर ट्रेड डील बहुत निर्भर करेगी। तो एक कैरेट और उसका जो मामला है ये जरूर ट्रेड डील को नेगोशिएशन के तौर पर बाइडेन जरूर इस्तेमाल करेंगे। तो ये हम कहेंगे कि Boris Johnson जो अभी कोविड से यहाँ जूझ रहे हैं, ब्रेक्सिट अगला आने वाला है, उसमें ट्रेड डील को लेकर यूएस की में वो यूरोप से पीछे खड़े हो सकते हैं। यानी बाइडेन अगर आएंगे तो यकीनन किस तरह से ब्रेक्सिट होता है, हार्ड या सॉफ्ट या जो भी है, उस लिहाज से वो कतार के पीछे जा सकते हैं। तो मुश्किलात बढ़ेंगी अगर बाइडेन आते हैं। हालांकि ट्रंप के आने पर भी कुछ बहुत खास ट्रेड डील नहीं हो पाई थी, फिर भी ऐसा लगता था कि उनके साथ एक रिलेशनशिप बन गया था, वो बोरिस को पसंद करते थे। तो ये मुद्दा सबसे बड़ा होगा UK के लिए।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।